नमस्कार दोस्तों, study with happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, आप सभी लोगों के लिए खुशखबरी है क्योंकि PET का विज्ञापन आ गया है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे कि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट्स आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहे। दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को पता ही है कि अब UPSSSC से जो भी भर्ती आएगी उससे पहले PET क्वालिफाई होना चाहिए। तो PET के लिए रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गए हैं। देखते हैं कि कौन-कौन से पद इसकी परिधि में आने वाले हैं। तो दोस्तों, ये जो विज्ञापन आया है, इसके जो रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होंगे ये 25/5/2021 से स्टार्ट हो रहे हैं और जो इसकी लास्ट डेट है दोस्तों वो है 21/6/2020। तो आप जल्द से जल्द जो है इसके अंदर रजिस्ट्रेशन करवा लीजिए। इसके बाद क्या है इसमें, हाँ, इसका आपको बहुत ध्यान रखना है दोस्तों। आपका जो मोबाइल नंबर है, ईमेल आईडी है और जो कैटेगरी है उसे छोड़कर तो संशोधन हो सकता है, मगर इन तीन चीज़ों में संशोधन नहीं हो सकता। इसलिए जो है बहुत ही सोच समझ के भरना है आपको। अब बात करते हैं कि किन-किन परीक्षाओं के लिए ये होगा। देखिए, जो UPSSSC की जो पुरानी परीक्षाएं जो चल रही हैं, चाहे फिर वो लोअर की हो, जूनियर असिस्टेंट की हो, या फिर जितने भी अभी वीडियो की है, वो पुरानी परीक्षाओं के लिए PET एप्लीकेबल नहीं है। मगर जो नई भर्तियां आनी हैं, जैसे कि आप लोगों को पता है दोस्तों कि लेखपाल की एक बम्पर भर्ती है, एक बड़ी भर्ती है और अगले साल चुनाव भी हैं, तो इसलिए जो है PET के बाद जो है आपको विज्ञापन देखने के लिए मिल जाएंगे ये सारे। लेखपाल की भी भर्ती आनी है, लोअर की भी भर्ती आएगी, जूनियर असिस्टेंट की भी आएगी और जूनियर असिस्टेंट की हो सकता है कि अब तक की सबसे बड़ी भर्ती हो। कारण उसका यह है कि सभी विभागों से डाटा इकट्ठा किया गया है और जो क्लर्क की भर्ती होती है, क्लर्क के जो पद होते हैं दोस्तों, वो सब में ज़्यादा होते ही हैं। तो इसलिए जो है आप अपनी टाइपिंग भी अभी से करते रहिए, क्योंकि इसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों ही टाइपिंग मांगी जाती हैं। तो आप विज्ञापन में देख लेते हैं कौन-कौन सी महत्वपूर्ण जानकारियां हैं जो कि आपको पता होना चाहिए। तो आवेदन ऑनलाइन होगा। इसके लिए मिनिमम योग्यता क्या है? देखिए दोस्तों, जिन लोगों ने भी हाई स्कूल कर रखा है, यानी कि जिन्होंने टेंथ कर रखा है, वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि कुछ पोस्ट ऐसे भी होंगे जिसमें कि टेंथ पास मांगा जाता है और हायर में तो कुछ भी आप कर सकते हैं। और फिर उसी के अकॉर्डिंग जब विज्ञापन निकलेगा, मान लीजिए आपने क्वालिफाई कर लिया, तो जब विज्ञापन निकलेगा तो उसमें लिखा होगा ना कि ग्रेजुएशन होना चाहिए, तो ग्रेजुएशन वालों के लिए टेन प्लस टू वालों के लिए टेन प्लस टू। तो आप अपनी सारी योग्यताएं भरिएगा इसमें। कई लोग होंगे जिन्होंने पोस्ट ग्रेजुएशन भी कर रखा है मगर वो इसके आवेदन करते समय ना भरें, तो इसलिए आपको जितनी भी आपके पास जो भी क्वालिफिकेशन है, चाहे आपने बीएड भी कर रखा है, सब कुछ इसके अंदर जो जो ऑप्शन दे रखा है वो सारी चीज़ें आपको भरनी है, क्योंकि बाद में पता नहीं इसमें कौन सा पद इंट्रोड्यूस हो और उसमें कौन सी क्वालिफिकेशन मांगी गई हो। ट्रिपल सी कर रखा है, ट्रिपल सी के बारे में जानकारी दीजिए। अभी मैं आपको पूरा एक फॉर्म भर के बता दूंगा कि किस तरीके से इसका फॉर्म भरा जाता है, ठीक है।
ऑनलाइन आवेदन की जो अवधि है वो उसके बारे में बात हो ही गई है और इसमें बता रखा है कि कौन कौन से जो हैं अनिवार्यता, परीक्षा के लिए अनिवार्यता क्या है। इसमें यह बताया गया है कि उत्तर प्रदेश की परिधि में आने वाले विभिन्न विभागों के जितने भी हैं जो कि UPSSSC अभी तक करा रहा है, तो पहले PET होगा और मुख्य परीक्षा के लिए शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे और उसमें आरक्षण रहेगा हॉरिजॉन्टली भी और वर्टिकल भी, ठीक है। और इसके बारे में और जानकारी देते हैं। इसमें यहाँ पर बता रखा है दोस्तों कि कौन-कौन से पद इसके अंदर इंक्लूड होंगे। इसमें मिनिमम ग्रेड पे की बात करें तो 1900 ग्रेड पे यहाँ पर आप देख सकते हैं और 4200 ग्रेड पे, जैसे कि आपको पता है कि लोअर पीसीएस के अंदर कुछ पद ऐसे होते हैं जो कि 4200 के हैं, कुछ 2800 के होते हैं, मगर आपको पता होगा कि UPSSSC कोई भी 4600 ग्रेड पे की परीक्षा नहीं कराती है, तो 4600 वाला नहीं होगा इसमें इंक्लूड, मगर 4200 वाला, 2800 वाला, 2400 वाला, 2000 की, जैसे कि ग्राम विकास अधिकारी है उसके लिए 2000 ग्रेड पे है, लेखपाल है, लेखपाल का 2000 ग्रेड पे होता है, जूनियर असिस्टेंट का जो है वो 2000 होता है। तो इस तरीके का जो है ये पद इसके अंदर इंक्लूड होंगे, ठीक है। अब यहाँ पर शैक्षिक योग्यता की बात की गई है, जो कि मैंने आप लोगों को बताया कि मिनिमम जो है इसके अंदर हाई स्कूल आपका होना चाहिए, तभी जो है आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों आप मतलब जो भी लोग हों जिनके पास हाई स्कूल है, इसे ज़रूर अप्लाई कीजिए, क्योंकि कोई भी इसके बाद जो भी विज्ञापन निकलेंगे, चाहे वो किसी भी भर्ती के लिए हों, अगर आप PET क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे तो जो है आगे की किसी भी चरण में आप नहीं बैठ सकते। फिर इसमें लिखा हुआ है कि हाई स्कूल एवं इसके समकक्ष अनिवार्यता होनी चाहिए और इसके बाद जो है कौशल परीक्षण, शारीरिक परीक्षण जो है वो इसके बाद में होगा, ठीक है। आयु की यदि हम बात करें तो 18 से लेकर 40 है और जो कैटेगरी वाइज जो रिलैक्सेशन मिलता है वो इसमें दिया जाएगा। और यदि हम पाठ्यक्रम की बात करें तो पाठ्यक्रम जो है पहले ही अपलोड किया जा चुका है। आप लोगों को पता ही होगा कि 20 फरवरी को ही इसका बताया गया था। और परीक्षा क्योंकि ये मल्टीपल शिफ्ट में होनी ही है, क्योंकि आपको पता है कि इसके अंदर जो है लाखों में आवेदन होगा, उम्मीद की जा रही है कम से कम 20-25 लाख तो इसके अंदर आवेदन मिनिमम होगा ही होगा, क्योंकि UPSSSC में बहुत सारे अभ्यर्थी होते हैं। तो इसमें जो है नॉर्मलाइजेशन भी होगा क्योंकि मल्टीपल शिफ्ट में होगा। परीक्षा कब होगी, परीक्षा के बारे में बताया जाएगा। और जो आपका स्कोर कार्ड है, स्कोर कार्ड वो एक साल के लिए मान्य होगा और फिर उसके बाद मतलब यानी कि ये साल में परीक्षा कराई जाएगी और फिर उसका एक साल के अंदर जो जो भर्तियां आएंगी वो उसमें अप्लाई कर सकते हैं। और अगर मान लीजिए कोई भर्ती नहीं आती है तो वो स्कोर कार्ड फिर अगले बार आपको फिर से परीक्षा देनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये स्कोर कार्ड जैसे आपको पता होगा पहले IBPS इस तरीके का कराता था कि पहले स्कोर कार्ड जारी कर देता था और जब बैंक इंटरव्यू लेते थे, उसी तरीके से ये मान सकते हैं कि स्कोर कार्ड आपको मिल जाएगा, ठीक है। फिर आवेदन कैसे करें उसके बारे में इंस्ट्रक्शन बता रखे हैं यहाँ पर, ठीक है। फ़ोटो कैसा होना चाहिए, सिग्नेचर। तो अभी जल्दी ही मैं आपको फॉर्म, क्योंकि कई लोग होते हैं कंफ्यूज रहते हैं कि फॉर्म में इसके अंदर क्या भरना है, इसके अंदर क्या नहीं भरना है, तो ये पूरा जब फॉर्म भरेंगे तभी आपको इसमें बता दिया जाएगा स्टेप बाय स्टेप, ठीक है।
और देखते हैं कि इसमें क्या बताया गया है। और ये तो सब फीस वगैरह के बारे में बताया गया है। फ़ीस जो है दोस्तों वो है इसमें जनरल कैटेगरी के लिए एक सौ पचासी, ओ बी सी के लिए भी एक सौ पचासी है, एस सी के लिए पचानवे, एस सी एस टी के लिए, और दिव्यांगों के लिए है पच्चीस रुपये। ठीक है दोस्तों, और संशोधन इसमें किया जा सकता है, मगर जैसे कि बताया कि तीन चीज़ों में आप संशोधन नहीं कर सकते, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और अपनी कैटेगरी। बड़ा ध्यान से भरना है दोस्तों ये सब चीज़ें, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसमें और क्या जानकारी दी है, और इसके अंदर सिलेबस बता दिया है, दोबारा से देख लेते हैं क्या है सिलेबस में। इतिहास जैसे कि आपको पता ही है कि UPSSSC की सभी परीक्षाओं में आता ही है, तो ये सारा है पुराना सिंधु घाटी सभ्यता, वैदिक संस्कृति, ये सारी चीज़ें इसके रहेंगी। और इंडियन नेशनल मूवमेंट का जो है पाँच नंबर है। देखिए सबसे बढ़िया बात क्या है इस सिलेबस में, जो मैंने आज तक किसी सिलेबस में नहीं देखा, जो भी गवर्नमेंट जॉब के जो सिलेबस आते हैं उनमें कभी भी ये डिफाइन नहीं होता है कि भाई ये जो पोर्शन है ये जीएस में कितने नंबर का आने वाला है। तो यहाँ पर है पाँच नंबर का जो है इंडियन हिस्ट्री से आएगा, मॉडर्न इंडिया से भी आपका पाँच नंबर का आएगा, ज्योग्राफी से बात करें तो पाँच नंबर का है, अर्थव्यवस्था पाँच नंबर की है, संविधान भी पाँच नंबर का है, जनरल साइंस भी पाँच नंबर की है, अंकगणित जो है पाँच नंबर की है, यहाँ पर आप देख सकते हैं अंकगणित का। तो दोस्तों जिन लोगों का गणित का भय है, जिन्हें बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिन्होंने मैथ से इतनी पढ़ाई नहीं की, तो मैथ भी आप देखेंगे कि पाँच नंबर की ही आने वाली है। इसमें यह हो सकता है कि हाँ भाई कोई पोर्शन अगर आपका ज़्यादा मजबूत है तो अगर थोड़ा बहुत कोई कमज़ोर भी है तो ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा आपको। मगर पीईटी में दोस्तों एक एक नंबर बहुत कीमती होगा, क्योंकि जब भर्ती आएगी, एक्चुअल भर्ती, क्योंकि ये तो पीईटी है, और जब मान लीजिए भर्ती आएगी तो उसमें ये लिखा होगा कि इस मेरिट तक के लोग जो हैं आ जाएं, तो उसमें पॉइंट टू फाइव से भी लोग छूट जाएंगे दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर एक एक नंबर कीमती है। सामान्य हिंदी पाँच नंबर की है, और जनरल इंग्लिश की भी अगर हम बात करें तो वो भी पाँच नंबर की है। सामान्य इसमें क्या आएगा, अंग्रेजी व्याकरण है, व्याकरण में जैसे कि आपको पता ही है टेंसेस हो गए, एक्टिव पैसिव, डायरेक्ट इनडायरेक्ट, और अपठित गद्यांश। तो अपठित गद्यांश में आपको दो या तीन सवाल मिल जाएंगे और अंग्रेजी व्याकरण का कुछ होगा, ठीक है। समसामयिकी करंट अफेयर को इस बार ज़्यादा वेटेज दिया गया है, करंट अफेयर और जनरल अवेयरनेस। जनरल अवेयरनेस की बात करें तो ये वैसे जीएस का ही पार्ट माना जाता है, मगर जनरल अवेयरनेस में यह है Static GK वगैरह ये सब चीज़ें करंट अफेयर में ही आप कह सकते हैं। तो करंट अफेयर का बहुत ज़्यादा वेटेज है, ठीक है। तो बीस नंबर आप ये मान लीजिए समसामयिकी और जनरल अवेयरनेस मिला के। फिर हिंदी का जो गद्यांश है वो आपका दस नंबर का आएगा, और ग्राफ, ग्राफ रीजनिंग का पार्ट मान सकते हैं या मैथमेटिक्स का भी आप जैसे भी कहें, और तालिका। तो ये जो है टोटल मिलाकर आपका सिलेबस रहने वाला है। बहुत सटीक सिलेबस है, बिल्कुल इसी के अकॉर्डिंग आप लोगों को तैयारी करनी चाहिए दोस्तों।
आने वाले समय में जो है आपको हमारे चैनल के माध्यम से क्लासेस मिलेंगी और पीडीएफ भी मिलेंगे जितने भी होंगे सब्जेक्ट वाइज जो है। ठीक है दोस्तों, तो आप चैनल के साथ बने रहिए। जल्द मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप केरियर गाइडेंस के लिए सीधे फ़ोन पर बात करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में तरीका बताया गया है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।